आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा पहचान रखने वाला हर्बल मेडिसिनल प्लांट नागदोन, जिसको Devil's backbone के नाम से हम सब जानते हैं, जिसका बॉटेनिकल नेम पेडिलेंथस है, उसकी आज हम शेयरिंग कर रहे हैं फ्रेंड्स। साथ में प्रोपगेशन भी बताएंगे और उसकी टाइप्स भी दिखाएंगे। ये बहुत खूबसूरत प्लांट होता है फ्रेंड्स। ये देखिए ऑर्नामेंटल प्लांट है, इसको खूबसूरती की भी वजह से आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। साथ में इससे हेजेस बनाए जा सकते हैं और छोटे से छोटे बड़े से बड़े प्लांटर में लगा दीजिए। कम केयर में चलने वाला, पूरे साल चलने वाला ये एक खूबसूरत प्लांट होता है। तो इजी टू केयर है, इसको आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। तो अभी मैं यहाँ पर थोड़े से कांटे हटाते हैं शमी प्लांट के और फिर आप इसकी खूबसूरती को देख सकते हैं। देखिए कितना खूबसूरत है। नॉर्मली ये प्लांट आपको कहीं पर भी दिख जाएगा, जहाँ थोड़े बहुत प्लांट्स लगे होंगे, तो परचेजिंग तो करनी ही नहीं पड़ेगी, फ्री में ही आप इसको ऐड कर सकते हैं। छोटी सी कटिंग से, मैंने भी बहुत ही छोटी कटिंग से इसको तैयार किया हुआ था। गिलहरी को भी ये शायद बहुत पसंद आता है। इसने देखिए काट काट कर ये थोड़ी सी कटिंग फेंक दी है। तो मैं इसको ग्रो करने जा रही थी तो फ्रेंड सोचा आपके साथ शेयर कर लेते हैं। अगर आपके पास ना हो ये प्लांट तो आप अभी ऐड कर सकते हैं। इसको पूरा साल कभी भी कटिंग से ग्रो किया जा सकता है और ख़ूबसूरत तो है ही, सकलेंट प्लांट है, कम पानी में चलने वाला प्लांट है। और इसकी मिट्टी तैयार करने के लिए आपको वन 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 का रेशियो लेते हुए कंपोस्ट सैंड और सॉइल मिलानी पड़ेगी। बड़े प्लांटर में तो मेरे पास ये काफ़ी लगे हुए हैं, इसीलिए मैंने इस छोटी सी बॉटल में इसको अपने बॉटेनिकल गार्डन में ऐड करने के लिए बनाया है। तो इसी में हम लगाते हैं और फिर इसको भी अपनी बॉटल गार्डन में ऐड करने वाले हैं। तो मिट्टी हमने इसमें भर दी है और इन टुकड़ों को हमें दो तीन नॉट इसके दबाते हुए इस तरह से लगा देना है। फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा है तो गर्मी का प्लांट, लेकिन सनलाइट बहुत ज़्यादा नहीं पसंद करता है कि आप इसको ज़्यादा हाई टेम्परेचर में रख दें। हमेशा इसको प्लांट्स के शेड में ही रखिएगा और या फिर ऐसी जगह रखिए जहाँ नमी बनी रहती हो और पौधों की शेड हो, ठंडक हो, उस जगह इसके पत्ते और इसका वेरीगेशन बहुत अच्छा आता है। वेरीगेशन ज़्यादा सनलाइट में इसका गायब हो जाता है, तब इसकी खूबसूरती भी नहीं आती और प्लांट्स भी मुड़े मुड़े रहते हैं, छोटी पत्तियां रहती हैं। इस टाइम देखिए छोटी पत्तियां तो हैं, लेकिन ये बिल्कुल अरेलिया की तरह लग रहा है। तो इसको आप हैंगिंग बास्केट के लिए भी तैयार कर सकते हैं। वाटरिंग की बात करें फ्रेंड्स, तो वाटरिंग आपको ऐसे करना है कि जब इसकी मिट्टी सूख जाए तभी कीजिए। प्लास्टिक के पॉट में लगाएं तो ड्रेनेज होल अच्छे रखिए और वेल ड्रेन सॉइल में इसको लगाइए। तो चलिए हम आपको एक और इसकी वैरायटी दिखाते हैं।
जो कि ये है जिगजैग पेडिलेंथस। मैंने इसको हैंगिंग बास्केट में अभी कटिंग से रेडी ही कर रहे हैं। इससे पहले मैंने लगाई हुई थी इसकी सारी कटिंग्स, तो अभी रेनी सीज़न में ये बालकनी पर था और बारिश का पानी चले जाने की वजह से गल रहा था, तो सिर्फ एक कटिंग ही बच गई थी, तो मैंने इस प्लांटर को ही यहाँ पर लाकर रख दिया सनलाइट में। तो अब ये कटिंग चल रही है, उसकी भी छोटी सी कटिंग से आप काफ़ी सारे प्लांट्स तैयार कर सकते हैं। तो मैंने अपने बॉटल गार्डन में इसको यहाँ पर हैंग किया हुआ है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा धूप नहीं आती है। और ये देखिए पीवीसी पाइप के बहुत छोटे से प्लांटर में मैंने इसको लगाया हुआ था कटिंग से ही। तो ये देखिए कितना प्यारा सा है। विंटर्स में ये अपनी ग्रोथ को रोक देता है। ज़्यादा सर्दियाँ जब होती हैं इसकी पत्तियाँ भी रेड पिंक कलर की हो जाती हैं और झड़ने लगती हैं, तब इसमें फूल आते हैं, पत्तियाँ नहीं होती हैं, लेकिन टिप पर छोटी-छोटी सी बर्ड्स की तरह रेड कलर के फूल आते हैं, वो बहुत खूबसूरत लगते हैं। और ये देखिए मैंने यहाँ पर भी रजनीगंधा के बल्ब्स को लगाया था, इसके साइड में भी छोटी सी कटिंग डाल दी थी। और आप लगाकर भूल भी जाएंगे ना तो ये कब बढ़ जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। तो पानी भी आप इसको कम ही देंगे, अगर दो चार दिन भूल जाएंगे जब डालेंगे ये ठीक हो जाएगा। अब आपको दिखाते हैं थर्ड टाइप की वैरायटी। ये इतना ज़्यादा हार्डी है कि एक बार हमारा प्लांटर टूट गया था। दो महीने कंस्ट्रक्शन का काम चला, प्लांटर मैंने दिया ही नहीं और ये ऐसे ही पड़ा रहा। ना मैं इसमें पानी ही दे पाती थी और ना ही इसको प्लांटर में शिफ्ट ही कर पा रही थी। लेकिन जब कभी तराई की जाती थी दीवारों पर तो थोड़ा बहुत पानी इसमें चला जाता था, तब भी ये प्लांट ग्रो होता रहा। फिर बाद में मैंने उसको उठाकर फेंक दिया क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा था, लुढ़क जा रहा था। और फिर मैंने इसकी एक ही छोटी सी कटिंग को इस तरह से लगा दिया प्लांटर में। और अब आप देखिए शेड में ये कितना घना है, हरा है, इसीलिए इसे हेजेस बनाई जाती हैं। जिस जगह आपको ग्रीन कॉर्नर बनाना हो वहाँ लगाइए और छोटे से बड़े प्लांटर में किसी में भी इसको लगा दीजिए, आसानी से चलेगा। पेस्ट इस पर मैंने आज तक नहीं देखे हैं और फिर भी आप सारे प्लांटर्स में पेस्टिसाइड का स्प्रे करते हैं तो बस वही इस पर कीजिए। कुछ ज़्यादा ही अच्छी ग्रोथ चाहते हैं तो फरवरी में या सितंबर में इसमें वर्मी कंपोस्ट, काउ डंग कंपोस्ट, कोई भी कंपोस्ट थोड़ी-थोड़ी ऐड कीजिए और नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, बिना फर्टिलाइज़र के भी चलेगा। फिर मिलते हैं अच्छे से एक वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।